हेलो एवरीवन, स्वागत करता हूँ आप सभी का एग्ज़ाम अकेडमी पर, जहाँ पर हम आप सभी के लिए यूजीसी नेट से रिलेटेड सभी तरीके का अपडेट आप लोगों तक पहुँचाने का प्रयास करते हैं और साथ ही साथ भारत के किसी भी यूनिवर्सिटी से पीएचडी से रिलेटेड जो भी अपडेट रहता है उसका इन्फॉर्मेशन भी आप लोगों तक समय पर पहुँचाने का प्रयास करते रहते हैं। आज हम एक नोटिफिकेशन के ऊपर बात करेंगे जो कि यूजीसी की तरफ से रिलीज़ किया गया है, जिसमें इन्होंने पीएचडी एडमिशन से रिलेटेड नोटिस रिलीज़ किया हुआ है, जिसमें इन्होंने नेट स्कोर से पीएचडी का जो एडमिशन है उसके संबंध में एक सूचना रिलीज़ की किया हुआ है इस नोटिफिकेशन के माध्यम से। लेकिन उससे पहले हम एक न्यूज़पेपर की कटिंग पहले देख लेते हैं और उसके बाद उस नोटिफिकेशन पर भी चलते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं न्यूज़ में पेपर में एक न्यूज़ निकल कर आया हुआ है कि नेट का जो स्कोर है अब उसके अकॉर्डिंग ही पीएचडी में दाखिला मिलेगा, जिसमें यूजीसी ने नियम में अपने कुछ बदलाव किए हैं और अलग-अलग विश्वविद्यालयों में जो पीएचडी से संबंधित एग्ज़ाम हो रहे थे अब उस अब वो एग्ज़ाम नहीं होंगे। अब आप लोगों का जो पीएचडी में एडमिशन होगा वो नेट के माध्यम से ही होगा। यूजीसी ने कुछ नियम में अपने बदलाव किया है, जिसके अंतर्गत इन्होंने जो विश्वविद्यालय में अलग-अलग पीएचडी से संबंधित एंट्रेंस होता था उसे अब न कराकर यूजीसी नेट में जो आप लोगों का स्कोर रहेगा उसके अकॉर्डिंग आप लोगों की जो पीएचडी है उसमें आप लोगों को दाखिला देने के संबंध में एक नई पॉलिसी यूजीसी लेकर आया हुआ है। हम इस वीडियो में इसी टॉपिक के ऊपर डिस्कस करेंगे, तो जो लोग चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि इस तरीके का सभी इन्फॉर्मेशन हम आप लोगों तक पहुंचाने का प्रयास करते हैं वो आप तक समय पर पहुंचता रहे। यहाँ पर जो पीएचडी कार्यक्रम होता है जिसमें दाखिले के लिए जो भी कैंडिडेट अलग-अलग विश्वविद्यालय में प्रवेश परीक्षा से संबंधित एप्लीकेशन करते हैं उनके लिए शैक्षणिक सत्र 2024 और 2025 से राष्ट्रीय पात्रता परीक्षा, जिसे national eligibility test यानी नेट के स्कोर के आधार पर अब पीएचडी में दाखिला आप लोगों को दिया जाएगा। जैसे आप लोगों को पता है कि जो लोग नेट में अच्छा स्कोर लाते थे उन्हें जेआरएफ में जगह दी जाती थी, तो अब इसके ही तर्ज पर यूजीसी जो है काम कर रहा है पीएचडी एडमिशन के संबंध में। अब आप लोगों का जो नेट का स्कोर है उसके अकॉर्डिंग ही आप लोगों को पीएचडी में भी एडमिशन मिलेगा। यहाँ नेट क्वालिफाई जून 2024 से अब तीन श्रेणियों के लिए आप योग्य होंगे, जिसमें यूजीसी काउंसिल की बैठक में राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के तहत पीएचडी दाखिले के लिए नए नियम को मंजूरी दे दी गई है, जिसके तहत नेट के जो परसेंटाइल होते हैं उसके आधार पर तीन श्रेणियों में लाभ मिलेगा। जिन उम्मीदवारों का नेट परसेंटाइल अधिक होगा वे श्रेणी एक में आ जाएंगे। वे जेआरएफ व सहायक प्रोफेसर के साथ साथ पीएचडी दाखिले व फेलोशिप के लिए भी योग्य हो जाएंगे। उसी के साथ इन्हें पीएचडी में दाखिले के लिए इंटरव्यू देना होगा और यूजीसी का जो रेगुलेशन है 2022 के आधार पर होगा। वहीं श्रेणी टू के माध्यम में परसेंटाइल वाले जो सहायक प्रोफेसर होंगे और जो पीएचडी दाखिले के लिए योग्य माने जाएंगे, इनके बाद सफल लेकिन सबसे कम परसेंटाइल वाले जो उम्मीदवार हैं जो श्रेणी तीन में होंगे, ये सिर्फ पीएचडी दाखिले के लिए योग्य होंगे। नतीजे के प्रमाण पत्र में उम्मीदवार की श्रेणी दी जाएगी। तो अभी जो आप लोगों का जिस तरीके से स्कोर होगा उस तरीके की श्रेणी में आप लोगों को रखा जाएगा। जैसे कि आप अगर जेआरएफ क्वालिफाई करते हैं तो जेआरएफ तो आप होंगे ही होंगे, लेकिन आप सभी को पता है कि जो लोग जेआरएफ होते हैं उनका नेट होता है, क्योंकि नेट ही क्वालिफाई जो करते हैं जिनका अच्छा स्कोर होता है उन्हें जेआरएफ मिलता है। अब जेआरएफ अगर आप लोग हैं तो आपका असिस्टेंट प्रोफेसर यानी कि नेट भी है और पीएचडी भी माना जाएगा, पीएचडी में भी admission आप लोगों का हो जाएगा। वहीं अगर आप जेआरएफ नहीं हैं, सिर्फ और सिर्फ आपका नेट है तो भी आप पीएचडी के लिए यहाँ पर एलिजिबल हैं। और, और जिन लोगों का यहाँ पर सबसे कम परसेंटाइल होगा वो यहाँ पर पीएचडी के लिए डायरेक्ट admission ले लेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं वेटेज जो यहाँ पर आप लोगों को मिलेगा उसमें पीएचडी दाखिले के लिए श्रेणी टू और श्रेणी थ्री के जो अभ्यर्थी हैं जिसका नेट परसेंटाइल, परसेंटाइल सत्तर फीसदी वेटेज में बदला जाएगा, वहीं इंटरव्यू का तीस फीसदी जो वेटेज होगा। इन दोनों श्रेणियों में नेट स्कोर सिर्फ एक साल के लिए मान्य होगा। तो यहाँ पर एक चीज़ और देखने लायक है कि आप लोगों का जो नेट का स्कोर है वो सिर्फ और सिर्फ एक साल के लिए ही अब मान्य होगा। यदि इस अवधि में पीएचडी कार्यक्रम में दाखिला नहीं ले पाते तो उन्हें इसका लाभ नहीं मिलेगा, अभ्यर्थी को फिर से नेट पास करना पड़ेगा। तो ये जो खबर निकल कर आई हुई है यूजीसी की तरफ से, ये कुछ मायने में तो अच्छी साबित होगी, लेकिन बहुत से मायने में इसको, आ, इसका जो नुकसान भी आप लोगों को देखने को मिल सकता है, क्योंकि पहले जो था आप लोग एक बार नेट क्वालिफाई हो, हो जाने के बाद आप लोगों का जो वेटेज है उसमें आप जब पीएचडी में admission लेते थे तो वो हमेशा के लिए रहता था और जेआरएफ का जो टाइमिंग रहती थी दो से तीन साल रहती थी। लेकिन यहाँ पर अब जो नियम बना दिए गए हैं, अगर आप नेट क्वालिफाई हो जाते हैं और आप लोगों ने एक साल के अंदर पीएचडी में admission नहीं लिया तो आप लोगों को फिर से नेट यहाँ पर करना होगा, उसके बाद आपकी पीएचडी यहाँ पर स्टार्ट की जाएगी। तो गाइज इससे संबंधित आप लोगों को एक वीडियो और भी हमारे यूट्यूब चैनल पर मिल जाएंगे, जिसके ऊपर हमने डिटेल्स में इस नोटिफिकेशन के ऊपर बात किया हुआ है। तो इसका जो नोटिफिकेशन है दो पेज का है, इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर उपलब्ध है, आप वहां से डाउनलोड करके इससे संबंधित, अ, सूचनाएं जो नोटिफिकेशन में मेंशन है उसे आप देख सकते हैं। इस तरीके के और भी इन्फॉर्मेशन हम अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से लाते रहते हैं। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में नए इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए thank you so much.